नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे EC2 चैनल में दोस्तों आज हम बात करने हैं छाझ के बारे में यानि कि जो भैस development के दही जो है वह बहुत लोगों को हानी करता है उसको कैसे आपको इस्तमाल करना चाहिए थो चलिए सुरू करते हैं। दोस्तो एक हो गया छाँच एक गिलास है यानि देड़ सव गराम दो सव गराम इसमें होगा अकर गर्मी के मौसम में दो गिलास एक मार लेते हैं तो समझे कि आपकी मोटापा बढ़ेगा और जीन लोगों को शरीर में गर्मी महसूस होती होगी उनको भी ठीक हो जाएगा दा दखाच ख़जली वाले को नहीं देना है यह छाँच और इसमें क्या करना है कि अबर आप लोगों को सरीर में खुजली है तो दही नहीं खाना चाहिए इसको ए जो छाँच है ओही पीना चाहिए और जीन्डिस की मिमारी है उन लोगों के लित ऐने लोग uniform है और जरत बिलमी देल में अने नहीं चाहिए लेकिन फ्रखश जो 예प संधे मूल्ब के पाइदेमांध होता है अगर आप लोग चिर रोजब्स पीते हैं खाना खाने के वाद या खाना खाने से पहले तो आपको पी aloud की प्रोब्लम जो है कोई नहीं होगी और ब्हुत सीर की बीमारी की अंत हो जाएगी अगर उर्व शेठी की मारी आपको तो तुरंत इसससे राहत होगा लेकिन आपको जीन लोगों को एक बार मैं कहा देता हूं कि जीन लोगों को दाद खाज खुझ ली है उनको ए छांच नहीं पीना चाहिए यह बात आप लोग ध्यान में रखिएगा क्योंकि छांच पीने से तरह तरह की बीमारी जो है वो हो जाती है दोस्तों वीडियो दखन आज को इस्तमाल एक बार जरूर कीजिएगा देखिए मैं पी रहा हूं तो फ़्यासा वीडियो बन कर दूँ उसके बाद मैं पी जाऊंगा